नमस्कार दोस्तों आप सभी को विल्दी वीथ मल्टी बैगर चैनल पर स्वागत हैं आप सभी को एक कंपनी का फंडमेंटल एनलसी तिखाने जा रहा हूं जिसका करेंट प्राइस अभी 233 रुपे का है और पिछले एक साल में इस कंपनी ने गजब का अपने प्राइस में शूट अप किया है तो मतलब कह सकतो हो आप 30-35 रुपे पर चलने वाला जो शेयर था 27 रुपे पर चलने वाला शेयर जो 2022 अपरल 2022 तक इसकी सिचुएशन 24 रुपे की थी जो अचानक बढ़के 263 रुपे पर आचुकी है तो कम से कम इमिडिटली आप कह सकतो हो कि पांच गुना से भी जादा करीब करीब आप 9 गुना तक ये शेयर आपको रिटर्न दे चुका है पिछले कुछ वर्शों में अब यहां से अगर देखे इसके पिछले पांच साल के चार्ट को तो आप यहां से देखिए यह पांच साल में किस तरह प्रफॉर्म किया है और दस साल में किस तरह प्रफॉर्म किया है अभी इसके बारे में और समझाऊंगा यह कंपनी जो है तो आपको कि इसके लिए मैं आपको रेकमेंट करूंगा आप अपने अडवाइजर से जरूर बात करें अपने टेकनिकल एडवाइजर से फंडामेंटल एडवाइजर से क्योंकि यह शूट अप हुआ है पिछले एक साल में तो यह बहुत ही डिफिकल्ट है कहना कि अभी एक दो साल में कुछ रिटर्न दे लेकिन अगर आप इसको पांस साल दस साल के लिए होड़ करते हैं तो इसकी पूरी गैरेंटी है कि आपको रिटर्न देगा अभी अब इसके बारे में और हम समझते हैं थोड़ा इसके डिलिवरी पे चलते हैं अगर यहां से देखें तो देखिए इसके delivery 100% कि रहती है, देखिए microcap company है, trade to trade इसमें चलता है, और जो भी shares बाइंग होती है, देखिए अभी लोग इसमें जो भी खरीदारी कर रहे है, 100% के delivery कर रहे है, my god, देखिए आप, किस परकार इस company में, जून के महिने में, जून के महिने में, देखिए, 100% highest ever, इसमें डिलीवर हुआ है इस stock का, अगर अब इसके इसको देखें, तो corporate कुछ तो dividend वगरा देती नहीं है, अब यहाँ चलते हैं, इसके technical information पर, अगर आप देखें यहाँ पर, पांस साल में company ने 1461% का return दे दिया है, इस company ने, और यहाँ से इसके अगर indicator को ध्यान दे, तो overshort zone में अभी चल रहा है, positive indicator इसके short relative strength जो भी है, RSI वगर, जो भी इसमें अच्छा अभी दिख रहा है indicator, लेकिन आप अपने technical advice से जरूर बात करें, अभी चलते हैं, इसके देखें, FMCG, consumer goods की company है, और यहाँ से देखें, इसका जो अभी price है, 263 रुपय का है, market cap 245 क्रोड है, enterprise value 226 क्रोड है, earning per share, देखें, 40.86 है, price to earning 6.33, पी कितना कम है, industry P 55.7 है, तो अपने industry P से तो बहुत कम चल रहा है भी, और book value per share 62 का है, price to book value तो चार दुसनमलों एक साथ है, number of share सर्फ का 0.95 number of share सब्सक्राइब है, इसके बहुत ही कम share है इसके market में, face value भी इसका 10 है, अब यहाँ से चलते हैं, कि आखिरी इसमें क्या जूबा होगा है, जो company का price पिछले दो साल में जबर्दस तरीके से shoot up किया है, इसका reason हम लोग देखते हैं यहाँ से, अब यह देखिए इसके अगर आप quarterly sales को देखें, तो 27 करोड की business कर दीती, December 2022 तक यह company, उसके बाद इस company में, आप देखो कि September 2021 के बाद, हर quarter में company का sales बढ़ता जा रहा है, 33 करोड, 36 करोड, 40 करोड, 60 करोड, 54 करोड, फिर अब देखिए, यहाँ से अगर आप ध्यान देए, तो इस company का जो expenditure भी ही, धीरे धीरे company अपने expenditure को control कर रही है, देखिए किस पर का expenditure धीरे धीरे कम हो रहा है, अगर इसके sales को अगर compare करें, जिसके बिसे से, जिसके कारण, इस company का EBITDA भी देखिए, बढ़ रहा है, 4 दसमलब 7-9 करोड करने वाली company, 19 करोड पर आचुकी है, भी देखिए, इसका EBITDA, सबसे important चीछ, other income भी इनका fix है, एक करोड हर बार, हर quarter में, एक करोड का अधर income भी जेनरेट कर रहे है, company का interest भी देखिए, कुल मिला कि ठीक ठाक चल रहा है, 29 लाग, 37 लाग का interest अभी company पे कर रही है, profit before tax भी company तो 5 करोड से बठा कर, 20 करोड तक आचुकी है, company पिछले, 4-5 quarter के अंदर अंदर, profit भी इनका देखिए, शड़न ग्रोड किया है, 5 करोड से 14 करोड, आप देखिए, क्या गजब की company अगर से, इसके annual sales के अगर आप बात करें, annual sales, तो देखिए, किस परकार company में, सब कुछ change हो रहा है, 2014 में 105 करोड का sales होता था, 2017 में 76 करोड पे sales आगया, इनका डाउन हो गया, उसके बाद देखिए, क्या गजब तरीके से, हर साल, 76 के बाद, 87, 909, 111, 125 और अभी, 2023 मार्च में इस ने रोज रिपोर्ट दिया, तो 221 करोड का company ने sales किया है, साल दर साल किया कर बात करें, और company का expenditure भी कुल मिला के manage है, और यहां देखिए, EBITDA, पहले EBITDA नेगटिव में हुआ करता था, नेगटिव में 4 करोड लॉस, 2 करोड लॉस, 6 करोड लॉस, उसके बाद देखिए, मार्च 2023 में 51 करोड का profit बनाया है, company ने, क्या गजब का है, interest company ने अपना गजब का reduce करा, अब इस सिर्फ 1 करोड इंट्रेस्ट देती है, अब देखिए, कोई company अगर 50 करोड EBITDA बनाएगे, उसमें से 1 करोड इंट्रेस्ट पे करीगे, तो क्या impact पड़ेगा, बहुत ही कम, अब profit before tax देखिए, 52 करोड, tax देखिए, 13 करोड का tax पे करने के बाद, company 38 करोड का profit बना रही है, अब इसका ratio की बात करें दो कि, यहां से देखिए, return on equity, 90%, return on capital employee, 80%, return on asset, देखिए, 50%, my god, सभी चीज़े गजब की है, profit margin देखिए, 24%, margin देखिए, 24%, pat, earning per share, 40, book value per share, 62, asset turnover, 2.8, 8, 7, बहुत ही अच्छे तरीके सही थे, देखिए, date receival भी इनका कम हो गया है, पैसे भी बॉल जल्दी आने लगे इनको, अब यहां देखिए, working capital जो 63-46%, एक घजब की company, घजब का performance दे रही है company, अब यहां देखिए, shareholding fund, अब देखिए, shareholding fund में अच्छानक शूट अब हुआ है 69 करोड, लेकिन अगर आप इसके ध्यान से देखे, समझे, तो company ने सबसे पहला चीज़, जो किसी भी investor को सबसे अच्छा लगता है, को अपने equity capital को reduce करे, और यहां देखिए, यह पहली बात, आप देखेंगे, इतनी अच्छी company, अच्छा turnover करने के बाद, अपने equity capital को कम कर रही है, बहुत ही अच्छी बात, अब यहां से देखिए, इसका reserve को, equity capital कम हो रहा है, और reserve बढ़ रहा है, एक बहुत ही जबरदस्त combination है, अब यहां देखिए, non-current liability कुछ नहीं है, सर्फ 2 करोड की, current liability 149 करोड, और इसके सामने देखिए, सबसे important, current asset के बाद 13 करोड का है, sorry, non-current asset, और current asset देखिए, 87 करोड, अब इसमें से क्या क्या है, इनके पास है, inventory 18 करोड, sundry, market से पैसे आने 18 करोड, cash इनके पास पढ़ा है, कम से कम 50 करोड, गजब की कमपनी है, छोटी सी कमपनी है, लेकिन आने वाले future में, ये गजब बूमा बूम कर सकती है, अब देखिए, net sales यहां का 221 करोड, total income देखिए, बढ़ चुका है, इनका, appreciation tax पर करने के बाद, भी पैट इन का ओदेखिए 49 करोड हो गया, कमपनी अच्छा खाशा cash maintain कर रही है, देखिए, cash इनका बहुत अच्छा चल रहा, अब यहां से shareholding pattern पर ध्यान दे, सबसे important चीज़, जो देखिए, किसी भी investor को सबसे अच्छा क्या लगता है, कि उसका promoter उसमें अपने stake को बढ़ाए, और यहां देखिए, वही हो रहा है, पहले 14% stake था promoter के पास, 2021 जून तक, उसके बाद अचानक 68% कर लिया promoter ने, उसके बाद देखिए, 68 के बाद 69 कर लिया, 2022 जून में, उसके बाद देखिए, 76% का, इसने अपना holding कर लिया भी, FII खतम है, FII के अपने एक भी share नहीं है, DIA के पास जो भी उसने अपने share बेचा, और promoter ने खरीद दिया, non institution भी बेच रही है, और promoter खरीद रही है, क्या गजब का है, इसमें solid, इसके promoter का नाम यहां से पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आप से recommend करूँगा, कि किरपया करके, आप अपने advisor से, अपने technical, fundamental, जो भी advisor हैं, आप उससे जरूर बात करें, इसमें इंश्मेंट करने से पहले, और यहांद के high return on equity, अब चलते हैं, इस company का नाम समझते, क्या है इस company का नाम, जो मैंने इतने दिर्स से आपको बता है नहीं, company का नाम यहां से आप देखे, साइट पर जाएंगे जब आप, तो इस company का नाम आपको दिखेगा, इस company का नाम है, Obubal Foods Limited, देखे, Obubal Foods Limited जो है, market leader, अभी leader बन चुका है, यह manufacturing complete range of eggs, प्रोबर्ट, जितने भी अंडे से बनने वाले product होते हैं, उसका यह supply कर रही है, यूरोप में, जापान में, South Asia में, और पूरे around the world यह supply होता है, और यह complete range of egg product बनाती है, इसका बैंगलोर में site है, ठीक है, बहुत ही highest quality पे, quality पे बहुत ही जोड देती है, अच्छा experience हीन के पास, एग योग बनाने का, और यहां से देखे, यह leader है, manufacturing complete egg range बनाती, यहां से आप देखे, इसके सारे egg product को, yolk, powder, यह सारे कुछ बनाती है, इसके address के बारे में सब देख सकते हैं, आप product के बारे में site पे जाईए, देखे, इस,